Hi winners, I hope you all are well. This side rajeev anand. सबसे पहले आप सभी लोगों को 22 जनवरी 2024 की बहुत बहुत मुबारक हो। जय श्री राम। चलिए अब हम लोग बात करते हैं आज की डेट में crypto मार्केट में एक पैनिक मूवमेंट बना हुआ है, स्पेशली इंडियन अगर मैं crypto कम्युनिटी की बात करूं। एग्जैक्टली पैनिक मूवमेंट है तो सही, लेकिन लोग उस पैनिक मूवमेंट को एक और नेगेटिव तरीके से ले रहे हैं। एग्जैक्टली है क्या, crypto marg यूट्यूब चैनल पर जैसे मैं वीडियोस बना रहा हूं तो बार-बार मुझे कमेंट आ रहे हैं कि राजीव भाई अब हम लोग क्या करेंगे, इंडिया ने तो crypto ही बैन कर दिया, अब हम लोग ट्रेड कैसे करेंगे, हम लोगों को तो प्रॉब्लम हो जाएगी। I think मुझे लगता है कि आप लोगों ने अभी तक समझा नहीं है, इंडिया ने crypto को बैन नहीं किया है, इंडिया ने फॉरेन एक्सचेंजेस को इंडिया में काम करने के लिए बैन किया है, उनके यूआरएल को ब्लॉक किया गया है। आप इंडियन एक्सचेंजेस की बात करो, कॉइन डीसीएक्स, वजीरएक्स, जियोटस, Sun Crypto, ये सभी प्रॉपर वर्किंग चल रही है। It means India crypto के अगेंस्ट नहीं है। इंडियन कम्युनिटी का कहना है कि जितनी फॉरेन एक्सचेंजेस हैं, अगर वो इंडिया के रूल्स और टर्म्स एंड कंडीशन के अकॉर्डिंग काम करती हैं तो वो इंडिया में अपना बिजनेस कर सकती है, अदरवाइज नहीं। तो दोस्तों ये एक ऐसा, आ, blockchaintechnology का रेवोल्यूशन है और उस टेक्नोलॉजी रेवोल्यूशन का सबसे बड़ा यूज केस है जिसको अब नकारा नहीं जा सकता, जिसे अब अवॉइड नहीं किया जा सकता। बट यस, जो गवर्नमेंट साइड से ये डिसीजन है वो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में हम लोगों को दिखेंगे कि वो हमारे हित के ही होंगे, कि इंटरनेशनल एक्सचेंजेस पर हम लोग जब ट्रेड करते हैं तो आने वाले टाइम में हमारी अगर इंडियन कम्युनिटी या इंडिया की एक्सचेंजेस इतनी पावरफुल बन जाएं, फिर चाहे फ्यूचर ट्रेडिंग की बात करो, ऑर्डर बुक की बात करो, लिमिट सेटअप करने की बात करो, बायर सेल की बात करो, तो वो सभी फ्रीक्वेंट जो चेंजेस है वो इंडियन एक्सचेंज में हमें आते हुए जब दिखाई देंगे, एक बहुत बेहतरीन तरीके से जब हमें ट्रेडिंग एथिक्स दिखाई देंगे, तब हम ये समझ पाएंगे कि why Indian government takes this decision. दूसरी बात, जो दूसरा पैनिक मूवमेंट है कि Tax बहुत ज्यादा है, तो उसके लिए ऑलरेडी reduce crypto tax का जो हैशटैग है वो ट्विटर पर लगातार चलाया जा रहा है, ट्रेंड चलाया जा रहा है, वायरल किया जा रहा है, ताकि इंडियन गवर्नमेंट तक वो चीजें जाएं। और इंडियन गवर्नमेंट सबसे पहले तो जो 1% TDS है जो हमेशा हर ट्रेड पे लगता है बाय और सेल में, उसको घटाकर 0.01 करे या बिल्कुल ही खत्म कर दे। दूसरा, जो 30% Tax है उसको स्लैब वाइज बनाया जाए। जैसे हम लोग नॉर्मल आईटीआर जब भरते हैं, नॉर्मल income tax जब भरते हैं कि एक लेवल तक एग्जेम्प्ट है, उसके बाद आपको इतना परसेंट लगेगा, फिर उसको इतना परसेंट लगेगा, उस हिसाब से crypto का Tax स्लैब भी बनाया जाए। तो इसके ऊपर ऑलरेडी इंडियन कम्युनिटी में बात भी चल रही है। आने वाले टाइम में हमें ये डिसीजन भी मेरे हिसाब से पॉजिटिव होता दिखाई देगा। तो मैं आप लोगों को फिर से एक बोल रहा हूं कि इंडियन कम्युनिटी या इंडियन गवर्नमेंट crypto के अगेंस्ट नहीं है। फॉरेन एक्सचेंज को इंडिया में बिजनेस करने के लिए जो टीएनसीज रखी गई हैं, अगर वो नहीं अपनाते तो यहाँ बिजनेस नहीं कर सकते, अगर वो अपनाएंगे तो एज it is वो बिजनेस अपना कर सकते हैं। सो प्लीज अपने डाउट्स को क्लियर कीजिए, अननेसेसरी की अफवाहें मत फैलाइए। Thank you so much for watching this video, but please keep it in mind, D Y O R formula, क्योंकि crypto एक highly volatile highly risky market है, तो प्लीज इन्वेस्ट करने से पहले अपनी रिसर्च खुद करें। Thank you so much.